हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 12 अप्रैल 2019 और यह हमारी 125वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपके आंसर देंगे। दोस्तों आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, तो उसका आंसर आप टिक करके जरूर दें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब विश्व होम्योपैथिक दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 10 अप्रैल। हाल ही में 10 अप्रैल को होम्योपैथिक दिवस मनाया गया है। यह दिवस doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann की जन्म दिवस पर मनाया जाता है। इस दिवस पर केंद्रीय होम्योपैथी अनुसंधान परिषद द्वारा नई दिल्ली में 2 दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। तो दोस्तों आपको विश्व होम्योपैथिक दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को आईएसओ प्रमाणीकरण प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। हाल ही में गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को आईएसओ प्रमाणीकरण प्राप्त हुआ है। इस स्टेशन पर काफ़ी स्वच्छता है और आधुनिक सेवाएं उपलब्ध हैं, जिसके कारण इसे यह प्रमाणीकरण प्राप्त हुआ है। दोस्तों अब ये आईएसओ क्या है आपको इसके बारे में बता दें। इसे हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय मानकीकरण संगठन कहा जाता है। यह मानक निश्चित करने वाली एक संस्था है। दोस्तों इसकी स्थापना यानी आईएसओ की स्थापना 23 फरवरी 1947 को की गई थी। हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। आईएसओ के हेड हैं जॉन वॉल्टर और आईएसओ के सदस्य देश हैं 164। तो दोस्तों इतना आपको आईएसओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने वीर परिवार नामक ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही ऑप्शन है राष्ट्रपति जी। हाल ही में हमारे राष्ट्रपति जी ने वीर परिवार नामक एक ऐप लॉन्च किया है। हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने यह ऐप देश की सेवा में शहीद होने वाले सीआरपीएफ के कर्मचारियों के परिवारों के लिए विकसित किया है। दोस्तों इस ऐप की खास बात यह है कि ये ऐप प्ले स्टोर में मौजूद नहीं होगी, सिर्फ अधिकारियों द्वारा शहीद परिवार के सदस्यों के फ़ोन में इंस्टॉल की जाएगी। तो दोस्तों इतना आपको इस ऐप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे भारतीय वाणिज्य मंडल का अध्यक्ष चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है विक्रमजीत साहनी। हाल ही में विक्रमजीत साहनी को आईसीसी यानी इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉन्फ्रेंस का अध्यक्ष चुना गया है। यह विश्व में वाणिज्य मंडल का सबसे बड़ा संगठन है और इस संगठन में 100 सदस्य देश हैं। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। दोस्तों आईसीसी यानी इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य व्यापार, निवेश, वस्तुओं व सेवाओं के लिए खुला बाजार और पूंजी की स्वतंत्रता को बढ़ावा देना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh के किस मशहूर कवि का निधन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रदीप चौबे। हाल ही में प्रदीप चौबे का, जो एक MadhyaPradesh के मशहूर कवि हैं, इनका निधन हुआ है। दोस्तों ये MadhyaPradesh के gwalior के रहने वाले हैं। इन्हें दिल की तकलीफ थी जिसके कारण इनका निधन हुआ है। दोस्तों चित्र में आप देख पा रहे होंगे, ये हैं प्रदीप चौबे जिनका हाल ही में निधन हुआ था और ये MadhyaPradesh के gwalior के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh में कहाँ नवदुनिया सैनिक सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। हाल ही में जबलपुर में नवदुनिया का सैनिक सम्मान कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इस कार्यक्रम में एक वीर महिला तथा 22 वीर जवानों की सम्मान दिया गया है। जबलपुर को त्रिपुरी महाकौशल क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। MadhyaPradesh की सांस्कृतिक राजधानी है जबलपुर। MadhyaPradesh का दूसरा सबसे बड़ा जिला है जबलपुर। दोस्तों भारत का पहला झंडा सत्याग्रह 1923 में जबलपुर से शुरू हुआ था। आपको बता दें, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय, पंडित जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय ये जबलपुर में ही स्थित है। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती की समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख, धुआंधार जलप्रपात ये भी जबलपुर में ही स्थित है। दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में बता दें। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र जबलपुर में है और जबलपुर वन अनुसंधान भी जबलपुर में ही है। MadhyaPradesh रेलवे जोन उन्नीस में जबलपुर में बनाया गया था। तो दोस्तों इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ गणगौर उत्सव मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है gwalior. हाल ही में gwalior में गणगौर उत्सव मनाया गया है। यह कार्यक्रम भारत विकास परिषद जागृति की ओर से आयोजित किया गया था। इस उत्सव में ईश्वर और गणगौर की शादी का दृश्य दिया गया है। दोस्तों अब बात आई है gwalior की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको gwalior के बारे में बता दें। gwalior के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। भारत का दूसरा सूर्य मंदिर जो मुरार gwalior में ही स्थित है। दोस्तों तानसेन की समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल ये सभी gwalior में ही स्थित है। दोस्तों राजा मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय यह भी gwalior में ही स्थित है। सोनचिड़िया अभ्यारण्य जो घाटी गांव में है यह भी gwalior में ही स्थित है। तो इतना आपको gwalior के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh के किस शहर में खुशनुमा सड़क बनाई जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में MadhyaPradesh के इंदौर में खुशनुमा सड़क बनाई जाएगी। इंदौर सफाई में नंबर वन है ही, अब सड़क इंदौर में एक सड़क बनाई जाएगी जिसे खुशनुमा सड़क कहा जाएगा। दोस्तों, इस सड़क पर पुलिस आपको नियम तोड़ने पर सिर्फ समझाइश देगी, ना कि आपका चालान काटेगी। बार-बार नियम तोड़ने पर आपको पुलिस एक टिकट देगी और उसमें यह बताने की कोशिश करेगी कि आपने इन इन नियमों का पालन नहीं किया है, और अगर आपने फिर भी नियम तोड़े तो अफसर आपसे बात करेंगे और आपसे बोलेंगे कि क्यों ना आपका चालान बनाया जाए। तो दोस्तों, ये अनोखी खुशनुमा सड़क MadhyaPradesh में पहली बार इंदौर में बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश प्रधानमंत्री मोदी को सर्वोच्च सम्मान प्रदान करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है रूस। हाल ही में रूस प्रधानमंत्री मोदी को सर्वोच्च सम्मान प्रदान करेगा। रूस ने फैसला लिया है कि वहाँ का जो राष्ट्रीय सर्वोच्च सम्मान है जिसका नाम सेंट एंड्रयू अवार्ड है, यह प्रधानमंत्री मोदी को प्रदान करेंगे। 12 अप्रैल यानी आज के दिन ऐसा ऐलान किया जाएगा। दोस्तों, यह सम्मान रूस और भारत के मजबूत संबंध को लेकर दिया जाएगा। इससे पहले प्रधानमंत्री मोदी जी को यूएई में जायद मेडल से और साउथ कोरिया में सर्वोच्च सम्मान से नवाजा गया है। दोस्तों, रूस से ये सर्वोच्च सम्मान पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री होंगे नरेंद्र मोदी जी। रूस की राजधानी है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल। रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और रूस के प्रधानमंत्री हैं दिमित्री मेदवेदेव। तो दोस्तों, इतना आपको रूस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस महिला को जामिया मिलिया इस्लामिया का कुलपति बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है नजमा अख्तर। हाल ही में नजमा अख्तर को जामिया मिलिया इस्लामिया का कुलपति बनाया गया है। ये पहली महिला है जिन्हें इस पद के लिए चुना गया है। दोस्तों, जामिया की स्थापना 1920 में की गई थी। आपको बता दें, नजमा अख्तर हाल ही में National Institute of Educational Planning and Administration की हेड हैं। तो इतना आपको नजमा अख्तर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे freedom of the city of London पुरस्कार दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है एल एस जी वैद्यन। हाल ही में एल एस जी वैद्यन को freedom of the city of the London पुरस्कार से नवाजा गया है। इन्हें यह अवार्ड भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच मजबूत संबंध बनाने दिया जा रहा है। ये अंग्रेजी में साहित्य में पोस्ट ग्रेजुएट हैं। दोस्तों, हाल ही में ये इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। दोस्तों, अब ये freedom of the city of the London पुरस्कार क्या होता है आपको इसके बारे में बता दें। यह अवार्ड लंदन नगर कॉरपोरेशन द्वारा महत्वपूर्ण व्यक्तियों को दिया जाता है या सेलिब्रिटियों को दिया जाता है। दोस्तों, अब तक भारत में जवाहरलाल नेहरू को यह अवार्ड दिया जा चुका है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में पदार्थ की नई अवस्था की खोज की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है स्कॉटलैंड। हाल ही में स्कॉटलैंड में पदार्थ की नई अवस्था की खोज की गई है। दोस्तों, इस अवस्था को चैन मेल्टेड स्टेट कहा जा रहा है। स्कॉटलैंड में कंप्यूटर सिमुलेशन द्वारा पदार्थ की नई अवस्था की खोज की गई है। दोस्तों, चैन मेल्टेड स्टेट में परमाणु एक ही समय ठोस और द्रव दोनों अवस्थाओं में रहता है। इससे पहले पदार्थ की तीन अवस्थाएं थीं, तो इनके नाम थे ठोस, द्रव व गैस। दोस्तों, अब बात आई है स्कॉटलैंड की, तो मैप में आपको इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह स्कॉटलैंड को दर्शाती है। स्कॉटलैंड की राजधानी है एडिनबर्ग और करेंसी है पाउंड। दोस्तों, स्कॉटलैंड के मोनार्च हैं एन एलिजाबेथ द्वितीय। तो दोस्तों, इतना आपको स्कॉटलैंड के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे। दोस्तों, आपको MpGK या करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी डाउट जाता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं।